Hello members, S B I को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। हमारे तय समय के बाद में ये ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ है बिकॉज अपने कुछ रूल्स हैं कि इतने बजे के बाद हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे, क्योंकि मॉर्निंग से ही हम एस बी आई एन को देख रहे थे और एक ठीक ठाक लेवल पर हमको ये लगा दिखा और निफ्टी बैंक भी हमें इसके सपोर्ट में लगा, जिस वजह से हमने इसको ट्रेड किया। बिल्कुल भी हम रिकमेंड नहीं करेंगे आपको कि आप एक या डेढ़ बजे के बाद में कोई नया ट्रेड एग्जीक्यूट करो, बिकॉज टारगेट अचीव करने के लिए फिर जो समय है वो बहुत कम बचता है। अगर आपके लेवल या फिर टारगेट तक पहुंचने में मार्केट ने टाइम लगाया तो वो समय आपके पास नहीं रहेगा कि आप स्टॉक को एक एग्जीक्यूशन के बाद में प्रॉपर टाइम दे पाओ। इसलिए ज़्यादा देर में ट्रेड एग्जीक्यूट करना अच्छी बात नहीं है। आगे बढ़ते हैं। एस बी आई एन को हमने शॉर्ट किया four six eight point seven five पर एंड यहाँ पर देखिए ट्रेड बुक अपनी ओपन कर लेते हैं। ओके, एक हज़ार छः सौ चालीस क्वांटिटीज़ हमारी शॉर्ट है। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चला है तीन हज़ार नौ सौ छत्तीस रुपये, फोर थाउजेंड रुपीज़ के लगभग अपना प्रॉफिट चल रहा है। एंड ऑर्डर बुक ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर जो स्टॉप लॉस हमने लगा रखा है अपना four seven zero point six five का स्टॉप लॉस है। वन सिक्स फोर जीरो हमारी क्वांटिटीज़ हैं। Four six eight point seven five यहाँ पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया है। तो ट्रेड एग्जीक्यूशन प्लस हमारा जो ऑर्डर है दोनों चीज़ें सेम ही हैं। एंड पोजिशन बुक में इस वक्त का प्रॉफिट थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड की इसी का अराउंड चल रहा है, क्योंकि मार्केट साइड वे है। एक बार से लगा था, एक कन्विक्शन अंदर से आया था कि मार्केट गिर गिर सकती है और मूव अच्छा मिल सकता है, बट मार्केट साइड वे पूरी, कोई बात नहीं। अगर आज हम इसके अंदर कम प्रॉफिट लेकर के भी निकलते रहे तो उसमें कुछ इशू नहीं है, बिकॉज अंदर से कन्विक्शन नहीं हो रहा है कि मार्केट हमें एक बड़ा मूव देगी। लेकिन ठीक है, अब एग्जीक्यूट किया तो थोड़ा बहुत या तो हो सकता है हमें मिले या स्टॉप लॉस जाए। अपने TELEGRAM CHANNEL पर लगातार हम अपडेट कर रहे हैं, हम अपने TELEGRAM CHANNEL पर लगातार अपडेट कर रहे हैं। मार्केट चल रही है एंड ये है हमारा एक ट्रेड, जबकि ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था एक हज़ार छः सौ चालीस क्वान्टिटीज़ का, तब अपडेट किया था। ये ऑर्डर बुक है उस वक्त की जो स्टॉप लॉस हमने इसके अंदर लगाया है अपना, एंड ये पोजीशंस हमारी चल रही हैं एंड फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड रुपीज़ तक का प्रॉफिट आ गया था। अभी तक ये लास्ट अपडेट हमारी थी, फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड का हमारा प्रॉफिट चल रहा था उस वक्त का। तो TELEGRAM CHANNEL अगर आपने मेरा ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन कर सकते हो। बहुत बार ऐसा होता है कि यूट्यूब पर हम इतने एक्टिव नहीं हो पाते, बट टेलीग्राम के थ्रू जितनी भी इन्फॉर्मेशन हमें आप तक पहुंचानी होती हम पहुंचाते रहते हैं। TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में आप ज्वाइन कर सकते हो। तो एस बी आई एन के अंदर जो हमारा टारगेट है four six eight point one zero का हमारा टारगेट है and entry stop loss point हमने आपको बता ही दिया। और इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चला है three thousand two hundred, three thousand three hundred rupees के अराउंड हमारा प्रॉफिट रनिंग है। जल्दी से एक ओवरव्यू ले लेते हैं आज के ट्रेड का डे टाइम फ्रेम में, लोअर टाइम फ्रेम पर, बिकॉज अंदर से मन नहीं हो रहा है वीडियो बनाने का। फिर भी हम कोशिश करेंगे कि वीडियो बना करके भले ही छोटा सा वीडियो आप लोग उसको देखिएगा, कुछ ना कुछ फायदा ही होगा इससे। देखिए डे टाइम फ्रेम पर एक बेरिश कैंडल है, उस कैंडल के थ्रू आप रीड करिए। जैसे कि मेरे पास एक कैंडल लाइक ये वाली कैंडल एटीन्थ ऑफ मई की कैंडल, चुपचाप यहाँ से बस प्राइस को रीड करना है। इस एक कैंडल से प्राइस को आपको रीड करना है। यहाँ पर एक लाइन हम ड्रॉ कर देते हैं जिससे कि समझने में थोड़ा सा आसानी हो जाए। एटीन्थ ऑफ मई की कैंडल के बाद में प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिर गया। अब जो एटीन्थ ऑफ मई की कैंडल का हाई है ये मेरे लिए एक रेजिस्टेंस की तरफ वर्क कर रहा है। वर्क कर रहा है कैसे पता चलेगा, आगे चल करके जब हम लोग इसको देख रहे हैं कि प्राइस मेरा डाउन साइड की तरफ गिरा, अगेन जब ये अप साइड की तरफ गया है तो यहाँ से इसके अंदर एक रिजेक्शन आया डाउन साइड की तरफ, जिससे कि देखने से हमें ये लग रहा है कि एटीन्थ ऑफ मई की कैंडल एक रेजिस्टेंस की तरफ वर्क कर रही है। देखिए प्राइस हमारा एटीन्थ ऑफ मई के ऊपर नहीं निकल पा रहा है, निकलने की कोशिश कर रहा है प्राइस और वापस इसके नीचे गिर गया।
जब पहली बार प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ आया है एटीन्थ ऑफ मई की कैंडल के नीचे से, तो ये इसके बाद में ऊपर की तरफ नहीं निकल पाया है। एक दो तीन, तीन दिन से प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ है। बट ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ मई को मार्केट ने हमारी एटीन्थ ऑफ मई की कैंडल के ऊपर में जाकर किसने क्लोजिंग दे दी थी, मतलब जो प्राइस है हमारा ये एक तरह से इसने एटीन्थ ऑफ मई की कैंडल के ऊपर एक पॉजिटिव क्लोजिंग दे दी थी। अब क्लोजिंग तक क्लियर है। क्लोजिंग के बाद में जब हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं तो प्राइस एक तरह से हमारा स्ट्रॉन्ग लग रहा है, मतलब एटीन्थ ऑफ मई की कैंडल की रेंज के बाहर स्टॉक निकल गया है। ये देखिए, यहाँ से भी स्ट्रॉन्ग, यहाँ से भी स्ट्रॉन्ग, यहाँ से भी स्ट्रॉन्ग। प्राइस एक तरह से अपने हाइस को, हाइस को एंड हाइस को ब्रेक कर रहा है। देखिए कैंडल से कैंडल्स जुड़ करके चलती हैं। ये चीज़ हमने आपको लास्ट वीडियो में भी बताई, कल का वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो आप उसको देखो, समय मिले तो वीडियोस आप देखोगे ना तो उससे कुछ ना कुछ आपको ज़रूर से ज़रूर सीखने को मिलेगा, बिकॉज लाइव मार्केट का ये कुछ अलग से हम नहीं बता रहे हैं, रोज़ रोज़ वही चीज़ हो रही है ना, ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं, हम आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। लेकिन जब रोज़ रोज़ आप देखोगे तो लाइव मार्केट में जो मेरा अपना एक्सपीरियंस होता है वो आप लोगों के साथ हम शेयर कर रहे हैं, जिससे कि लाइव मार्केट में क्या चीज़ें हो रही हैं, किस वक्त हम क्या डिसीजन ले रहे हैं, किस तरह से कैंडल से कैंडल को हम को रिलेट कर पा रहे हैं, उसको समझ रहे हैं, उसको पढ़ पा रहे हैं। यही चीज़ हो रही है और कुछ नया नहीं हो रहा है यहाँ पर। वीडियो अगर अच्छा लगता है, इस तरह की वीडियो अगर आप और देखना चाहते हो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक करो, कमेंट्स करो और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करने की कोशिश करो, बिकॉज ये जो मेरा एफर्ट है अगर आप हेल्प करोगे तो ये और लोगों तक पहुंचेगा, जिससे कि और भी ज़्यादा लोग इस चीज़ को समझ पाएंगे, इससे अपने आप को जोड़ पाएंगे। अब देखिए हायर टाइम फ्रेम पर ये सारी चीज़ें क्लियर हैं कि प्राइस यहाँ से अपने हाइस को प्रोटेक्ट कर रहा है, सॉरी हाइस को ब्रेक कर रहा है और लोस को प्रोटेक्ट कर रहा है। अब लास्ट ट्रेडिंग सेशन में क्या हुआ है, हमारी जो नाइनटीन्थ ऑफ मई की कैंडल थी, ये वाली एटीन्थ ऑफ मई की कैंडल, प्राइस एटीन्थ ऑफ मई की कैंडल की रेंज के अंदर आकर के क्लोज हो गया। एक चीज समझ पा रहे हैं, मतलब एक दो तीन, तीन दिन मार्केट ने कोशिश की है हमारी कि एटीन्थ ऑफ मई की कैंडल के बाहर ये ट्रेड करे, बट प्राइस हमारा बाहर की तरफ सस्टेन नहीं कर रहा है, इसको रिजेक्शन मिल रहे हैं। बेशक प्राइस हमारा हाइस ब्रेक कर रहा है बट यहाँ पर रिजेक्शंस मिल रहे हैं। और कल के दिन मार्केट हमारी एटीन्थ ऑफ मई की कैंडल के अंदर आकर के क्लोज हो गया। क्लियर है ना? कल तक अगर हम देख रहे हैं तो एस बी आई एन हमको एटीन्थ ऑफ मई की कैंडल के अकॉर्डिंग वीक नजर आ रहा है, वीक दिख रहा है। अब लोअर टाइम फ्रेम पर आ जाइए चुपचाप और आज की ओपनिंग को देखिए कि आज मार्केट ने ओपनिंग कहां पर दी और कैसे दी है। अगर आप 9:15 की अपनी ये कैंडल देखोगे तो देखिए इसने हमारी रेंज के अंदर जाकर के क्लोजिंग, अब क्योंकि कल मार्केट ने डाउन साइड की तरफ क्लोजिंग दी थी, मतलब प्रीवियस डे की रेंज के अंदर आकर के इसने क्लोजिंग कर दी थी, एटीन्थ ऑफ मई की रेंज के अंदर आकर के इसने क्लोजिंग की थी। क्लियर है? तो अब एस बी आई एन के अंदर हमें सिर्फ शॉर्ट करना था, हम इसको देख रहे हैं, और क्योंकि मॉर्निंग से इसके अंदर शॉर्ट करने का मौका नहीं मिला हमको, क्योंकि इसके अंदर जो सपोर्ट्स के लेवल हमारे निकल के आ रहे थे वो कहीं ना कहीं ये वाले पॉइंट्स थे। हाँ, थोड़ा सा फोर सेवन ज़ीरो नहीं फोर सेवन सिक्सटीन लगभग लगभग यही वाला पॉइंट था जहाँ से हमें शॉर्ट करना था। बट देखिए प्राइस हमारा पूरी तरह से साइडवे था, यहाँ पर कोई भी कन्विक्शन नहीं मिल रहा था, कंफर्मेशंस नहीं थे, जिस वजह से हम नहीं कर पाए। और अभी जब हमने देखा कि प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिर रहा है और इसका सेक्टर भी इसको सपोर्ट कर रहा है, इसलिए हमने यहाँ पर इसको शॉर्ट कर दिया। तो सिर्फ और सिर्फ ये रीज़न था। आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि हमने अभी क्या कहा है और क्या किस तरह से प्राइस को एनालाइज किया है। प्राइस हमारा एटीन्थ ऑफ मई की कैंडल के अंदर इस वाली कैंडल के बाहर निकल चुका था, एक दो तीन तक अंदर गया था, तीन दिन तक बाहर रहा है। और कल के ट्रेडिंग सेशन में मार्केट ने अंदर की तरफ आकर के क्लोजिंग दे दी और आज की ओपनिंग भी अंदर की तरफ थी, यानी कि जो रेजिस्टेंस पॉइंट है हमारा एटीन्थ ऑफ मई का प्राइस यहाँ से रिजेक्ट हो। अगर एस बी I N के अंदर हमें शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी मिलती है तो एक अच्छा मूव हमें देखने को मिल जाएगा। क्लियर है, ये डे टाइम फ्रेम का लेवल है। बाकी इसके अंदर हमने एंट्री कितने रुपए पर ली है और कहाँ स्टॉप लॉस लगे, ये चीज़ हमने आपको बता दी। Okay, so stop loss four seven zero point six five पर है। वेट कर रहे हैं, अगर ये स्टॉक साइड में रह जाएगा ना तो बुरा नहीं लगेगा, क्योंकि ठीक है हमको थोड़ा थोड़ा लग रहा है कि प्राइस में भी हो सकता है साइड वे हो जाए, तो जाने दीजिए, जो भी थोड़ा बहुत मिलेगा लेकर के निकलेंगे, या फिर अगर लॉस होता है तो लॉस बियर करने की कोशिश। टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का चल रहा है एंड कोई बड़ा मूव होता है तो इन्फॉर्म कर। ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बाद में हमें लगा था कि प्राइस में भी हमारा साइडवे रह सकता है, बट फिर भी इसने हमारी एक्सपेक्टेशन से थोड़ा सा ज़्यादा मूव दिखाया डाउन अप से लेकर के डाउन साइड का। बट ये जो एक कैंडल बनी है ना, पिछले आधे घंटे से ज़्यादा के मूव को इस एक कैंडल ने <laughs> कवर कर लिया। तो लगभग सिक्स थाउजेंड प्लस के प्रॉफिट के अंदर हम आ चुके थे और हमें लग रहा था कि कम से कम हम वन रेशियो टू से ज़्यादा ही कुछ लेकर के जाएंगे। बट ओवरऑल जो इस वक्त का प्रॉफिट अपना चल रहा है थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड के अराउंड हम प्रॉफिट्स को होल्ड कर रहे हैं और कोई भी बाइंग वगैरह के ऑर्डर भी इस वक्त हमने नहीं लगाए हुए हैं। सो अब मन तो ये कर रहा है कि अब हम ब्रोकर के निकालने का वेट करें एंड स्टॉप लॉस हमारा जहाँ पर था four seven zero point six five, वहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस लगा हुआ है एंड अभी तक हमने अपने स्टॉप लॉस ऑर्डर को कैंसिल नहीं किया है। तो एक काम करते हैं ना, जल्दी से पहले अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर कैंसिल कर देते हैं। Four seven zero point six five. चलिए स्टॉप लॉस ऑर्डर हमने कैंसिल कर दिया है एंड पोजीशन बुक थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड। अच्छा ये प्राइस नीचे आ रहा है थोड़ा बहुत, आने दीजिए, खुद नहीं निकलेंगे हम, अभी ब्रोकर के निकालने का वेट करेंगे, जितने प्राइस पर वो हमें निकालना चाहे निकाल दे। वैसे आप ये चीज़ देखना कि जब ब्रोकर निकालेगा तो आपको महंगा ही रेट मिलेगा। अगर आप बेचना चाहोगे तो जहाँ पर आपने ऑर्डर लगाया या जहाँ पर हमारा प्राइस होगा वहाँ से वो ऊपर ही हमें एग्जिट करेगा। इसी तरह से बाइंग और सेलिंग में प्राइस चाहे जो चल रहा है वो थोड़ा सा आपको महंगा ही देगा अगर ब्रोकर निकालेगा तो, और निकालने के चांस चार्जेस वो अलग से लेगा। तो जब ब्रोकर निकालता है तो इतना सा रिस्क लेकर के चलना पड़ता है। वेट करते हैं, है ना। अभी इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है थ्री थाउजेंड के अराउंड हम बने हुए हैं, two hundred, two thousand eight hundred हो चुका है, ठीक है। एक बार सेटअप सही हो, जिस सिस्टम से हम काम करते हैं अगर हमें उस सिस्टम के ऊपर बिलीव हो, जो एनालिसिस हम करते हैं उस एनालिसिस के ऊपर बिलीव हो, काम करना आसान हो जाता है।
बट ये बातें करना कि सिस्टम के ऊपर बिलीव, एक सिस्टम को अप्लाई करना, कंसिस्टेंसी के साथ काम करना, ये बातें करना बड़ा आसान होता है। बट जब रियल मार्केट में ओरिजिनली हम लोग काम करने जाते हैं ना तो बहुत मुश्किल होता है। बहुत मुश्किल का मतलब ये कि इन सारे सिस्टम्स को संभालना है, इन सारे जो भी बातें की जाती हैं इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए ट्रेड एग्जीक्यूट करना, इनके बीच का जो कॉम्बिनेशन है, कॉम्बिनेशन बनाना मुश्किल होता है। प्रैक्टिस से आता है ये सब। तो ऐसा नहीं है कि किसी ने आपसे एक बार कहा और सुबह या फिर नेक्स्ट डे से आप बहुत अच्छे से काम करने लगे। धीरे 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 प्रैक्टिस से ही आएगा। कॉम्बिनेशन बनाने की कोशिश कीजिए आपकी साइकोलॉजी के साथ और आपके सिस्टम में जो भी एनालिसिस हो रही है, एनालिसिस प्लस अपनी साइकोलॉजी, दोनों के अंदर कॉम्बिनेशन बनाइए। ये एक या दो दिन का काम नहीं है, मेहनत करनी पड़ेगी, कंसिस्टेंसी के साथ मेहनत करनी पड़ेगी। चलिए लॉसेस तो अभी अपने चल ही रहे हैं, कोई बात नहीं। तो <laughs> टू थाउजेंड एट हंड्रेड के अराउंड हम लोग देखते हैं ब्रोकर क्या रेट देगा। फिलहाल कुछ बहुत बड़ा यहाँ पर मैजिक वैजिक होने वाला है नहीं, मे भी हो सकता है पच्चीस सौ चौबीस सौ रुपये के आसपास हम निकले। ये तो हमें लग रहा है सारा ही प्रॉफिट लेकर के चला जाएगा। ओहो, मूवमेंट लीजिए, पूरे दिन की मेहनत अपनी चली गई। वेरी गुड, सारे ऑर्डर्स अपने निकल गए हैं। और चौबीस सौ पच्चीस रुपये, पच्चीस सौ रुपये हम बोल रहे थे, चौदह सौ रुपये लेकर के बाहर निकले। थोड़ी बहुत जो ब्रोकरेज जाएगी वो ब्रोकरेज प्लस हो सकता है हज़ार बारह सौ रुपये हमको मिल जाए। बारह सौ तो नहीं, हज़ार ग्यारह सौ रुपये लगभग मिल सकते हैं। तो <laughs> ये अपना ट्रेड एग्जीक्यूशन है आज का। और ऑर्डर बुक देख लेते हैं, four six seven point eight five पर हमें मार्केट ने यहाँ से बाहर निकाल दिया। तो इसको एक बार कॉपी करो, पोजीशन बुक इधर आ जाते हैं। अच्छा है ना, कितना अच्छा आ रहा रेशियो हम लोगों को आज के दिन मिला। वन रेशियो लीजिए, वन रेशियो ज़ीरो पॉइंट फाइव <laughs> ये अपना आ रहा रेशियो आज का। हम ट्रेड करते तो इस तरह की भी मार्केट हमारे सामने आएंगी, लॉस भी होगा, प्रॉफिट भी होगा, साइड में भी मार्केट होगा। कुछ चीज़ें फिक्स हैं, जैसे कि हमारा सिस्टम फिक्स होना चाहिए, क्योंकि वही सिस्टम है जिसके थ्रू हम कल भी ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। Thank you and I hope कि आज के वीडियो आप लोगों को कुछ इंटरेस्टिंग लगा होगा। प्राइस की रफ्तार देख लीजिए किस स्पीड से ये अपसाइड की तरफ जा रहा है। हम लोग कल के दिन मिलते हैं, तब तक के लिए thank you, good bye, we will meet again.